Good morning student. Class 8 subject English reader lesson 1 another chance. आज हम कक्षा आठ में विषय इंग्लिश रीडर में पार्ट एक पार्ट का नाम है हमारा अनदर चांस। इसका मतलब होता है दूसरा अवसर। अनदर चांस को अगर हम अलग अलग देखें, एन ए एन एन का मतलब होता है एक, अदर मीन्स दूसरा, चांस मीन्स अवसर। सभी को पता है एक अनदर का मतलब दूसरा होता है और चांस का मतलब अवसर या मौका होता है। यानी कि इस जो ये पार्ट है हमारा, ये जो पोएम है अनदर चांस, इसका शीर्षक ही ये बता रहा है कि हम हमेशा दूसरे अवसर के बारे में सोचते रहते हैं कि अगर हम इस मौके में हमें असफलता प्राप्त हुई है तो हम दूसरा मौका अच्छे से कोशिश करें कि हमें दूसरा मौके में हम अपना बेस्ट कर सकें। तो इस पोएम में कभी बता रहा है कि हम हमेशा ये सोचते रहते हैं कि हमें एक मौका और मिलना चाहिए अपनी कमियों को सुधारने के लिए, अपनी जो हमारी कमियां हैं उनको दूर करने के लिए हमें एक मौका और मिलना चाहिए, जिससे कि हम अपनी जो हमारे अंदर कमियां हैं उनको बाहर कर सकें और अपनी असफलता को सफलता में परिवर्तित कर सकें या बदल सकें। तो कभी हमें यही बता रहा है कि अगर हम कभी एक मौके में पहले प्रयास में असफल हो जाएं तो हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए और हमें दूसरे मौके में को अच्छे से ऑब्ज़र्व करना चाहिए, ग्रहण करना चाहिए और अपना बेस्ट देना चाहिए। It does not, तो अगली स्टैंजा में दूसरे में भी वो यही बताते हैं कि कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि ये मौका चला गया तो अब हम कुछ नहीं कर सकते। पहले प्रयास में असफल होने के बाद ये नहीं सोचना चाहिए कि हम अगले प्रयास में कुछ नहीं कर सकते, अब हमसे कुछ नहीं होगा, क्योंकि हर दिन एक नई सुबह होती है और हमें एक नया अवसर मिलता है अपना बेस्ट देने के लिए। तो सभी को यही सोचना चाहिए कि अगर हम पहले प्रयास में असफल हुए हैं तो अगली सुबह हमारे लिए एक नई उम्मीद लेकर आएगी। तो बच्चों, कभी भी हमें एक पहले प्रयास में असफल होने के बाद निराश नहीं होना चाहिए और दूसरे प्रयास, दूसरे मौके के लिए हमेशा अच्छे से प्रयास करना चाहिए कि हम अपना बेस्ट दे सकें। <coughs> एक और वो ये बता रहे हैं कि जब हमें दूसरा मौका मिले तो हम कभी भी ये नहीं है कि अपने आधे मन से उस काम को करें कि अरे एक मौका तो हमें मिल गया है तो अभी दूसरा मिल गया है, फिर हम दूसरे के बाद किसी और मौके की तलाश में नहीं। तो हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अगर हम पहले में असफल हुए हैं, दूसरा मौका हमें मिल रहा है, तो हमें उसे सक्सेस करने के लिए, सफलता को प्राप्त करने के लिए अपने पूरे मन से डीप डिज़ायर गहरे दिल की गहराइयों से उसके लिए प्रयास करना चाहिए। चाहे हमें कुछ भी हो, अपने पूरे दिल से उसके लिए प्रयास करना चाहिए। और इस दुनिया में सभी लोग रहते हैं, सभी कुछ ना कुछ डेली कोई काम करते रहते हैं, सभी अपना बेस्ट देने के लिए ट्राई करते रहते हैं। तो डे बाय डे हमें भी उसी के लिए प्रयास करना चाहिए। और जैसे हम इस दुनिया में रह रहे हैं तो कुछ ना कुछ काम डेली करते हैं तो जो हमारे आसपास के लोग हैं, उनको भी हमें यही सब करने के लिए मोटिवेट करना चाहिए कि आप एक प्रयास में असफल हुए हैं तो आप दूसरा प्रयास भी करें। ऐसा नहीं है कि आप एक प्रयास में असफल हो गए तो आप सफल प्रयास करना ही छोड़ दें। और हमेशा हमें सफल होने के लिए ये नहीं है कि हम महान बने, केवल हमें सफल होने के लिए थोड़ा अपने आप में एक प्रकाश लाना, अपने आप में एक चमक लाने की ज़रूरत है। तो हमें सफल होने के लिए कोई महान बनने की ज़रूरत नहीं है, अपने अंदर एक चमक प्रकाश लाने की ज़रूरत है। जिस संसार में हम रह रहे हैं, अपने आसपास के वातावरण को प्रकाशित करने के लिए हमें अपने अंदर अच्छे विचारों को लाने की आवश्यकता है। और अच्छे विचार हमारे अंदर तभी आएँगे जब हमारे अंदर निराशा नहीं होगी। कभी भी हम अगर असफल हो जाएँ तो हमारे अंदर कोई भी निराशा नहीं आनी चाहिए। हमें निराशा को पूर्ण रूप से त्याग देना चाहिए, क्योंकि हमेशा एक अगली सुबह जो होती है वो एक नया प्रकाश लेके आती है और अच्छे दिन की शुरुआत करने के लिए ही एक नई सुबह आती है। तो बच्चों, अब हम इस पोएम की एक एक लाइन टू लाइन का अर्थ हिंदी में जानेंगे, वर्ड टू वर्ड। आपको जो भी वर्ड टफ लगेगा, डिफ़िकल्ट लगेगा, मैं उसका हिंदी में अर्थ भी लिखूंगी, आप उसको लिखें और बाद में आपको डिफ़िकल्ट वर्ड भी बताए जाएंगे। How, how का मतलब होता है कैसे, ऑफन मीन्स होता है अक्सर, बी हम, विश इच्छा करते हैं, चाहते हैं, फॉर के लिए, अनदर दूसरे के लिए, चांस अवसर। अक्सर हम किस प्रकार से दूसरे मौके की तलाश में रहते हैं। पहली लाइन का अर्थ है कि किस प्रकार से हम हमेशा दूसरे मौके की तलाश में रहते हैं। To make a fresh beginning, to make करने के लिए या बनाने के लिए, अ मीन्स एक, फ्रेश मीन्स नई, बिल्कुल ताज़ी, बिगिनिंग मीन्स शुरुआत। एक नई शुरुआत करने के लिए हम हमेशा किस तरह से एक नए मौके की तलाश में रहते हैं। अक्सर बच्चों तुम्हारे अंदर भी यही विचार आता होगा कि हम अगर एक प्रयास में असफल हो जाए तो हमें दूसरा मौका मिलना चाहिए जिससे कि हम और अच्छा कर सकें। तो दो लाइनों में पोएट हमें यही बता रहा है कि किस तरह से हम एक नई शुरुआत करने के लिए हमेशा दूसरे मौके की तलाश में रहते हैं, दूसरे मौके की इच्छा करते हैं कि हमें हमारा अच्छा बेस्ट देने के लिए दूसरा मौका मिलना चाहिए। नेक्स्ट थर्ड लाइन में आएंगे, अ चांस टू।
Blot out our mistakes. A chance a means एक, चांस मीन्स अवसर, टू ब्लॉट आउट बाहर करने के लिए, ब्लॉट आउट का मतलब होता है बाहर निकालने के लिए, अवर हमारी या अपनी, क्योंकि यहाँ पे हमने बी लिखा है तो बी के साथ अपने के लिए अवर आता है, इसलिए यहाँ पे अवर का यूज़ किया गया है। अवर अपनी, मिस्टेक्स मीन्स गलतियों को, एंड और चेंज बदलने के लिए, फेलियर मतलब असफलता या हार को, इनटू में, विनिंग सफलता या विजय में। तो a chance to blot out our mistakes, अपनी गलतियों को बाहर निकालने के लिए और चेंज फेलियर और असफलता को सफलता में बदलने के लिए हमें दूसरे मौके की तलाश रहते हैं। तो पोएट इन चार लाइन में यही बता रहा है बच्चों कि किस तरह से हम हमेशा एक अच्छे मौके की तलाश में रहते हैं, अच्छी एक नई शुरुआत करने के लिए और हमेशा अपनी गलतियों को बाहर निकालने के लिए अच्छे हमेशा एक नए मौके की तलाश में रहते हैं, जिससे कि हम अपनी असफलता को सफलता में परिवर्तित कर सकें। Next stanza, it does not, it does not take a new day to make a brand new start. It माने यह, डज नॉट एक हेल्पिंग वर्ब होती है, टेक अ न्यू डे, इसके लिए वो बता रहे हैं कि इस सब के लिए जो हमने अभी पहली चार लाइनों में पढ़ा कि हमें हमेशा एक नए मौके की तलाश रहती है कि हम अपनी असफलता को सफलता में बदलेंगे तो इसके लिए हमें एक नया मौका मिलना चाहिए, एक नई सुबह होनी चाहिए। तो पोएट ये कह रहे हैं कि इस सब के लिए एक नई शुरुआत की या नई सुबह की ज़रूरत नहीं होती है। To make a brand new, एकदम बिल्कुल नई शुरुआत करने के लिए किसी भी नए दिन की आवश्यकता नहीं होती है। उनके कहने का मतलब यही है कि जब भी हम अपने विचार मन में यह लाएं कि हमें एक नई शुरुआत करनी है तो हमें एक नया दिन चाहिए, तो इसके लिए कभी भी एक नए दिन की शुरुआत करने के लिए नए दिन की आवश्यकता नहीं होती है। It only, इसके लिए ओनली केवल टैक्स होती है, लेते हैं हम, और डीप डिज़ायर, डीप डिज़ायर का मतलब होता है गहरी इच्छा। डीप डिज़ायर दिल की जो गहराइयों से हमारी इच्छा होती है, मन की गहराइयों से जो इच्छा होती है, हमें एक नई शुरुआत करने के लिए केवल उस इच्छा की आवश्यकता होती है। To try with all our hearts, जिसका प्रयत्न हम पूरे दिल से कर कर सकें। तो बच्चों इन चार लाइन में पोएट यही बता रहा है कि जो हम शुरुआत, जो हम मौका चाहते हैं तो उस मौके के लिए हमें किसी नए दिन की आवश्यकता नहीं होती है। इस सब के लिए हमें केवल अपने दिल की गहराइयों से, अपने पूरे हृदय से, गहन इच्छा शक्ति से, उस गहन इच्छा शक्ति की ही आवश्यकता होती है किसी भी नई शुरुआत को करने के लिए।
तो बच्चों, दो स्टैंजा हम पढ़ चुके हैं, उनमें हमने अभी तक समझा है कि हम अपने मौके को अच्छे मौके की तलाश में नए दिन की शुरुआत करने के लिए हमेशा एक अपनी गलतियों को बाहर करने के लिए हमें अच्छे मौके की तलाश रहती है। लेकिन अगले स्टैंजा में पोइट कह रहा है कि इस सब के लिए अच्छी शुरुआत करने के लिए किसी भी नए दिन की ज़रूरत नहीं होती। इसके लिए केवल आपका मन होना चाहिए, आप अपने दिल से उसके लिए तैयार होने चाहिए। आपका हृदय उस चीज़ को ऑब्जर्व करने वाला हो, आपके विचार जो हो उस काम को पूरे तरीके से, पूरे प्रयास से करने के लिए होने चाहिए। उन्होंने यही कहा है। थर्ड स्टैंजा में हम देखेंगे to live, to live, live means रहना, अ लिटिल बेटर, हमें कुछ अच्छे तरीके से रहना चाहिए। And to always be forgiving, उनके मतलब ये है कि हम जब अच्छे विचार रखेंगे, अच्छे हैं, तब हमें किस तरह से हमें अच्छा करने के लिए अपने दिल को की गहराइयों से किसी भी काम को करने के लिए हमें किस प्रकार का बनना है। तो उनका कहने का मतलब to live a little better, हमें कुछ अच्छे तरीके से रहना चाहिए। And to always be forgiving, और कुछ अच्छा करने के लिए हमें कोई महान बनने की ज़रूरत नहीं होती कि हम बहुत महान बने तब हम अच्छा कर सकते हैं। उन्होंने यही बताया कि अच्छा बनने के लिए, अच्छा करने के लिए केवल हमें फॉरगिविंग का मतलब होता है क्षमाशील, क्षमाशील, यानी कि उनके कहने का मतलब है कि अच्छा करने के लिए, अच्छा बनने के लिए बस कुछ हमें क्षमाशील बनने की ज़रूरत है। यानी कि कोई अगर हमारे साथ में गलत भी करता है तो हमें उसके साथ गलत नहीं करना है, हमें उसको उसकी गलतियों के लिए क्षमा करना आना चाहिए। हमें बस क्षमाशील बनना है अच्छा बनने के लिए। एंड और टू ऐड, और जोड़नी चाहिए a little sunshine, little means कुछ या थोड़ी, सनशाइन मीन्स होता है सूर्य का प्रकाश, लेकिन यहाँ बच्चों अपने अंदर के प्रकाश की बात हुई है। And to add a little sunshine, और अपने अंदर थोड़ा सूर्य का प्रकाश भी, अपने अंदर एक प्रकाश जोड़ना चाहिए to the world in which we are living, और जिस संसार में हम रह रहे हैं उसको भी अपने विचारों से उस प्रकाश से प्रकाशित करना चाहिए। तो इन चार लाइनों में कवि यही बता रहे हैं कि कभी भी हमें ये नहीं बनना, सोचना चाहिए कि अगर हम अच्छा करेंगे तो उसके लिए नए दिन की शुरुआत हो, नया दिन होना चाहिए। इसके लिए केवल आपके दिल की गहराइयों की ज़रूरत है, आपकी इच्छा शक्ति की ज़रूरत है। आपको कोई भी काम करें वो अपने दिल से करें, अपने दृढ़ निश्चय से करें और पूरे मन से करने की ज़रूरत है। और थर्ड स्टैंजा में पॉइंट यही बता रहे हैं कि अच्छा बनने के लिए आपको कोई महान बनने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए आप केवल क्षमाशील बने, वही आपके लिए अच्छा है और आप उसी से बहुत अच्छा अपना प्रयास कर सकते हैं। And to add a little sunshine और अपने अंदर थोड़ा सा प्रकाश लाना चाहिए, सूर्य का प्रकाश भी लाना चाहिए, अपने अंदर अपनी इच्छाओं की शक्ति जगानी चाहिए। और जिस संसार में आप रह रहे हैं, वी आर लिविंग, यानी कि we means हम, यहाँ ये आर है बच्चों, ए आर ई आर, इसका मतलब होता है हैं, लिविंग मीन्स रह रहे हैं, यानी कि जिस संसार में हम रह रहे हैं उससे हम अपने आप को भी प्रकाशित करें और अपने आसपास के सारे वातावरण को भी प्रकाशित करें। एंड फोर्थ स्टैंजा है बच्चों, सो नेवर, सो मीन्स इसलिए, नेवर कभी नहीं, गिव अप त्यागना चाहिए, यानी कि त्यागने का मतलब है छोड़ना चाहिए, त्यागना या छोड़ देना। So never give up in despair, तो कभी भी हमें निराशा में कोई भी काम को नहीं छोड़ना चाहिए, यानी कि हमें अपने अंदर कभी भी निराशा नहीं लानी चाहिए। एंड थिंक, और सोचना चाहिए, थिंक का मतलब होता है सोचना, थिंक का मतलब होता है बच्चों सोचना। And think you are through, और सोचना चाहिए कि तुम उस चीज़ से गुजरे हो। आपको कभी भी ये नहीं लाना चाहिए कि हमने ये काम किया तो हमारे अं-, हम असफल हो गए और हम उससे निराश होकर नहीं बैठना चाहिए। और आपको ये सोचना चाहिए कि आप उस चीज़ से गुजर चुके हो, आपने कुछ किया तो है, लेकिन आप उन और उनसे आप कहीं ज़्यादा बेटर हैं जिन्होंने आज तक कुछ किया ही नहीं। बेशक आपको असफलता हाथ लगी, आपको अस, आप, आप असफल हुए, इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपना प्रयास करना छोड़ दें। आपको एक बार असफलता मिली है, आप अगली बार प्रयास करेंगे, आप सफल हो जाएंगे। अगर दूसरे प्रयास में भी आप सफल नहीं हुए हैं तो आपको ये सोचना चाहिए कि आप उनसे कहीं ज़्यादा बेटर हैं, कहीं ज़्यादा बेस्ट हैं जिन्होंने कुछ किया ही नहीं है, जो बिल्कुल खाली बैठे हैं, आपने कुछ किया तो है। For there's always a tomorrow, क्योंकि फॉर का मतलब यहाँ पे क्योंकि है, देयर्स ऑलवेज अ टुमारो, जो एक नई अगला दिन जो होता है, टुमारो का मतलब आने वाला कल, जो आने वाला कल होता है वो ऑलवेज हमेशा एक नई सुबह होती है। हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए आज का दिन गया तो हम अब कुछ नहीं कर सकते। आने वाला जो दिन होता है वो एक नई सुबह लेके आता है। And the hope of starting a new, hope means Asha, hope means बच्चों आशा, और स्टार्टिंग शुरुआत करने के लिए अ न्यू। और ये हमेशा यही सोचना चाहिए कि जो अगला दिन आएगा वो एक हमें आशा की एक नई उम्मीद लेके आएगा, एक नई शुरुआत करने के लिए। तो इन इस पोएम में पोएट यही बता रहे हैं बच्चों कि कभी भी जो काम हम करते हैं उसे करने के लिए पहली बात तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें दूसरे मौके की तलाश में रहें हम, कि अरे ये मौका चला जाएगा तो हम अगले बार कर लेंगे, ऐसा नहीं रहना चाहिए। और अगर हम पहले प्रयास में असफल हो जाएं तो हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए। हमें हमेशा अपनी कमियों को सुधारने के लिए दूसरे मौके की तलाश में हम रहते हैं, लेकिन उस मौके को भी हमें पूरे दिल से प्रयास करना चाहिए कि हम अपना बेस्ट कर सकें, जाकि जिससे हम कभी भी असफल ना हों। असफलता जब ही आती है जब हम कोई भी प्रयास अपने आधे अधूरे मन से करते हैं। बिना इच्छा शक्ति के अगर आप कोई भी काम करेंगे तो आप असफल होंगे, और अब आप अपने डेटरमाइंड से, इच्छा शक्ति से कोई भी काम करेंगे तो आप कभी भी असफल नहीं होंगे। तो इन पंक्तियों में, इन लाइनों में, इस पोएम में कवि यही बता रहे हैं कि आप कोई भी काम करें तो आप कभी भी असफल होने के बाद निराश ना हो। और अगर आप निराश हो भी रहे हैं तो आप कभी भी ये ना सोचें कि आप उनसे कहीं ज़्यादा बेकार हैं जिन्होंने कोई काम नहीं किया। आप ये सोचो कि आपने कुछ किया तो है, आप उनसे कहीं गुना ज़्यादा अच्छे हो जिन्होंने कुछ किया ही नहीं है। I hope बच्चों कि आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी और इसके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनकी आपको पीडीएफ और जो क्वेश्चन आंसर है उन सब की ऑल एक्सरसाइज की पीडीएफ आपको भेज दी जाएगी। आप उनको अपनी फेयर कॉपी में अच्छे अच्छे से साफ साफ करके लिख लीजिएगा और उनको लर्न करना है, पोएम भी आपको लर्न करनी है।